हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे chhole bhature. छोले भटूरे बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बच्चों को भी, बड़ों को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। चलिए आइए इसे बनाते हैं। इसके बनाने के लिए हमने एक कटोरी सफ़ेद चने हमने भिगो दिए थे रात भर के लिए और रात भर के भीगने के बाद हमने इसे सुबह और ये फूल के अच्छे मोटे मोटे हो गए हैं। इनको दो तीन बार पानी से धो लिया था अच्छे से और सारे चनों को हमने कुकर में कर दिया है। कुकर में डालने के बाद हम इसमें खड़े मसाले डालेंगे थोड़े से। आंवला, दालचीनी, इलायची, लौंग ये डाल देंगे इसमें और पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद इसमें कुकर में ढक्कन लगा के पाँच सीटी लगाने तक, पाँच सीटी आने तक हम इसको उबाल लेंगे अच्छे से। चलिए भटूरे का आटा बना के तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमने एक कटोरी मैदा ली है और मैदा को हम थोड़ी सी जगह बना देंगे, इसमें थोड़ी जगह कर देंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और इसमें डेढ़ चम्मच के करीब हम इसमें दही डाल देंगे। ज़्यादा खट्टी दही नहीं है, बस नॉर्मल दही है, इसको हमने डाल दिया है। इसमें हम थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाल देंगे और बेकिंग पाउडर डालने के बाद इसमें थोड़ी सी कस्तूरी मेथी हाथ से मसल के डाल देंगे और इसको एक अच्छा स्मूथ डो बना के तैयार कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा इसमें पानी भी ऐड करेंगे बीच बीच में और इसको अच्छा सा मलते हुए एक सॉफ्ट सा डो बना के इसका हम तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमने तो थोड़ा थोड़ा पानी भी लिया है बीच बीच में और इसको अच्छे से डो को तैयार कर लेते हैं। डो भी हमारा भटूरे के लिए लगा लिया है हमने, अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा देते जिससे ये हाथ में चिपके ना और ये हाथ में चिपकेगा नहीं और इसको हम ढक के आधा घंटे के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। ये हमने ढक के रख दिया है और आधे घंटे बाद देख लेते हैं तो डो हमारा बहुत अच्छा फूल के तैयार हो गया है, सेट हो गया है। भटूरे बनाने के लिए बिल्कुल बढ़िया हो गया। चलिए अब हम छोले बना लेते हैं। छोले बनाने के लिए हमने तीन टमाटर, दो प्याज और दो हरी मिर्च ली हैं। इनको हम प्याज़ों को मोटा मोटा काट लेंगे और हरी मिर्च को भी हम मोटा मोटा काट लेंगे। और अब हम टमाटर को भी काट लिया है हमने बारीक मोटा मोटा। प्याज को हम मिक्सी के जार में डालेंगे और इसको पीस लेंगे। प्याज हमारी पीस के तैयार हो गई है, इसको हम कटोरी में निकाल लेते हैं। प्याज को हमने कटोरी में निकाल लिया है। अब इसी जार में हम टमाटर को डाल के पीस लेंगे। इसका भी हमने पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। छोले हमारे बहुत अच्छे से गल चुके हैं और इसमें से हमने आंवला और दालचीनी निकाल देंगे। और देखिए, आंवला डालने से छोले काले हो गए हैं। इसमें हमने चाय पत्ती का पानी नहीं डाला है, इसमें हमने सिर्फ आंवला डाला है। अब हम एक कढ़ाई में तेल डाल देते हैं। तेल अच्छे से गर्म कर लेते हैं। एक चमचा तेल डालेंगे, गैस को लो मीडियम रखेंगे। दो तेज पत्ता डाल देंगे और थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। जैसे जीरा अच्छे से भुन जाएगा, इसमें हम प्याज ऐड कर देंगे। ये पिसी हुई प्याज है, इसको हमने ऐड कर दिया है। इसको हम काफ़ी देर तक अच्छे से भून लेंगे।
प्याज भी अब अच्छे से भुन चुकी हैं और ये गोल्डन ब्राउन होने लगी हैं। अब इसमें हम टमाटर ऐड कर देंगे और थोड़े से मसाले ऐड कर देंगे। हल्दी डाल देंगे आधी चम्मच, धनिया डाल देंगे आधी चम्मच के करीब, कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे आधी चम्मच के करीब और इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। ये हमने नमक डाल दिया है। अब इसको हम जब तक चलाएँगे, जब तक ये तेल नहीं छोड़ देता, जब तक हम इसको अच्छे से भून लेंगे, अच्छे से भून भान के इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे। टमाटर भी अब अच्छे से बढ़िया से भुनने लगे हैं। ये देखिए, अब इसमें हम छोले मसाले ऐड कर देते हैं। छोले मसाले हमने इसमें ऐड कर दिए हैं। अब इसको भी चला लेंगे। मसाले को मिक्स कर देते हैं बढ़िया करके। ये देखिए, मसाला भी मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम छोले ऐड कर देंगे। छोले हमारे पक चुके हैं, अच्छे से बढ़िया गल चुके हैं। अब इसको हमने मसाले के साथ ऐड कर देना है और इसको ऊपर नीचे करते हुए चला लेंगे। छोले भी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। पानी आप अपनी कम, अपनी इच्छा अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे दो गिलास के करीब पानी डाला है। आप जितनी ग्रेवी पतली रखना चाहें उस हिसाब से पानी डाल सकते हैं। और इसको ढक के हम दस मिनट के लिए लो मीडियम आंच पे पकने देंगे। दस मिनट के लिए हमने ढक के छोड़ दिया है और दस मिनट के बाद हमने देखेंगे छोले बहुत अच्छे से पक चुके हैं। अब इसमें हम कस्तूरी मेथी डाल देते हैं। आप चाहे तो इसमें हरा धनिया भी डाल देंगे और इसमें थोड़ा सा गर्म मसाला डाल देते हैं। छोले बन के तैयार हो चुके हैं, बहुत बढ़िया। इन्होंने तेल भी छोड़ दिया अच्छे से। छोले बढ़िया बन के तैयार हो चुके हैं। चलिए अब चलते हैं भटूरे बनाने के लिए। चलिए अब हम भटूरे बना लेते हैं। भटूरे बनाने के लिए एक बड़ी सी लोई लेंगे, उसको सूखे आटे में लपेट लेंगे और लपेटने के बाद आप जिस शेप में भी आप बनाना चाहें उस शेप में आप बना सकते हैं और इसको हम बेल लेंगे। बड़े आराम से बिल जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती बेलने में। ये देखिए बहुत ही आराम से ये बिल रहा है और इसको हम गोल आकार में हमने बेल लेंगे इसको। ये बिल गया है हमारा भटूरा। अब इसको गरम तेल में डाल देंगे। तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए और काफ़ी अच्छा तेल गर्म है और इसमें हमने डाल दिया भटूरा। अब इसको हम कलछी की सहायता से फुला लेंगे। भटूरा भी हमारा फूलने लगा है। ये देखिए भटूरा अच्छे से फूल गया है। इसको पलट देंगे और भटूरा बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हो चुका है। इसी प्रकार से हमने सारे भटूरों को बेल के बना लेना है और इसको अब निकाल देते हैं। और ये देखिए छोले के साथ भटूरे हमारे तैयार हो चुके हैं। साथ में दही है, प्याज है, हरी मिर्च है। और आप बनाइए, खाइए और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब।